एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना इस चीज़को भी अपन मोशन बोलते हैं and what do you mean by measurement measurement means नापना and distance मतलब दूरी यहनि कि इस lesson में पढ़ेंगे motion के बारे में और measurement of distance के बारे में मैं आपको बताऊंगी तो इसमें सबसे पहले क्या है जैसे दो imaginary child जैसे यहां पे लिए ने पहली and भूजो जब वो silent vacation के बार में अपनी class में आते हैं एक general students में general discussion होता है कि वो अपने summer vacation में कहां-कहां जाकर आएं कैसे जाकर आएं जैसे वो अपनो डादिए के गर जाकर आएं या फिर कोई कहईरँ अपनो नादिए के गर जाकर आएं तो वो किस साधन से जाकर आई हैं जैसे हो कह रहे हैं कुछ बच्चे कह रहे हैं कि हम बाई ट्रेन हम ट्रेन से जाकर आ रहे हैं जैकि कुछ बच्चे कह रहे हैं हम बस से जाकर आ रहे हैं तो साथ में कुछ बच्चे ऐसे भी कहता है कि हम एरोपलेई से जाकर आई हैं तो इतने सारे ट्रांस्पोर्ट के जो यह आपके साधन है वो डवलप नहीं हुए थे तो उस में पर लोग क्या रिचा करते थे कौन से साथन से वो विचिट क्या करते थे हैं फिर ट्रैपल क्या करते थे एक स्थान से दूसर स्थांग पन तब इसमें हमारा है स्टोरी ओफ ट्रांसपोर्ट जैसे लोग अगो काफिस में पहले people did not have any means of transport लोगों के पास ने यातायात के साधन नहीं थे मतलब कि यातायात के साधन जो है वो डवलप नहीं वे थे they used to move only on foot and carry goods either on their back or using animals तो उस समें पर वो लोग एक स्थान से दूसर स्थान को जाने के लिए क्या उसकते थे by foot means पैदर ही जाया करते थे और अपना जो समान है वो अपनी बैक हैं के पीट पर रख करके या फिर animals पर रख करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया करते थे और साथ ही साथ जैसे जो water टैकनी डवलप नहीं हुए थी जैसे आजकल की जो बोट से आप जो देखते हो इस तरह की वो बोट नहीं हुआ करती थी वो simple बोस थी इसमें जैसे एक लखडी का जैसे कोई piece है hollow है वो अंदर से उसको ही वो यूज किया करते थे एजे बोट वाटर रूट्स पर ट्रेवल करने के लिए दीरे-दीरे जैसे ओर इंप्रूव्मेंट होता गया तो नोंने जैसे कई सारे वाटर कई सारे जबूर की लोग से उनको अटैस करके उनको जोड करके उसको दीरे-दीरे एक बोट की शेप देना स्टार्ट कर दिया बोट की शेप उन्होंने कैसी दी वो दी उन्होंने स्ट्रीमलाइड शेप स्ट्रीमलाइड शेप जैसी की फिश्की होती है जो की मैंने आपके बता रख है स्ट्रीमलाइड का मतलब क्या होता है बीच में से चोड़ी और end points में से सकड़ी ऐसी shape को अपन कहते हैं streamlined shape ऐसी shape जो बीच में से चोड़ी होती है और end points में से सकड़ी होती है इसे अपन कहते हैं streamlined shape तो इस तरी की shape नों ने देनी शुरू कर दी box को इसके बाद क्या हुआ जैसे धिरे-धिरे क्या हुआ वील का जैसे आविश्कार हुआ पईय का आविश्कार हुआ तो इससे क्या हुआ हमारे ट्रांसपोर्ट के साधन जो है धिरे-दिन ने बनने श्टार्ट हुए जैसे सबसे पहले हमारे बैल गाड़ी बगर बनी है तो इ वृनको क्हीचने के लिए सुदूब में अनिमस का लिए 15 गारी उनके गोट घ्री इसाती आपकी की अवच इसमें गोरी ए विल्स का और यह लगिए लेकिन को खीचने के लिए अनिमस का यूज्छ गोए पहले किया जगता था सबर मत मैं से जैसे motorized, जैसे vehicles चलने लगे अपने, तो धीरे-धीरे क्या है, हमारे यात्यात के साधन जो है, धीरे-धीरे developed होते गए. The early years of 1900, साधा development of aeroplays, 1900 के शुरुवाती years में, शुरुवाती साल में, जो है, aeroplays developed होने लगे थे, बनने लगे थे. और 20th century के जैसे शुरुवात में, बीश्री स्ताबदी में, और भी ज़्यादा improvement हुआ, यसे हमारे electric trains बनने लगे, monorails, supersonic aeroplanes, spacecraft, ये सब जो साधन है, वो धीरे-धीरे हमारे develop होते चलेगे. Okay students, clear to all of you?